आज हम एपिकल मेरिस्टेम के Shoot Apex Organisation के बारे में बात करेंगे। सभी प्लांट्स में जो प्राइमरी टिश्यू होते हैं वो एपिकल मेरिस्टेम से ही डिराइव्ड होते हैं। एपिकल मेरिस्टेम प्रोमेरिस्टेम तथा प्राइमरी मेरिस्टेम दोनों को इंक्लूड करता है। Shoot Apex Organisation को समझाने के लिए काफ़ी थ्योरीज दी गई है, उनको हम देखेंगे। इनमें से फर्स्ट थ्योरी है एपिकल सेल थ्योरी। इस थ्योरी को होफमिस्टर ने दिया था और नागेली ने इसे एडवांस्ड किया था। इस थ्योरी के अनुसार एपिकल मेरिस्टेम में एक सिंगल एपिकल सेल ही स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती है, जिससे सारी एपिकल ग्रोथ होती है। लेकिन इस प्रकार का ऑर्गेनाइजेशन केवल क्रिप्टोगेम्स में ही पाया जाता है, फेनिरोगेम्स में नहीं होता है। सेकंड थ्योरी है हिस्टोजन थ्योरी। हिस्टोजन थ्योरी को हैंस्टीन ने दिया था और उन्होंने एपिकल रीजन में तीन मेरिस्टेमेटिक जोन्स को आइडेंटिफाई किया। इन जोन्स को उन्होंने हिस्टोजन्स का नाम दिया। इसमें सबसे बाहर की तरफ डर्मेटोजन होता है, जो आउटर मोस्ट यूनिसीरिएट लेयर है। मिडल इसमें पेरिब्लेम हिस्टोजन है, जो आइसोडाइमेट्रिक सेल्स का बना हुआ होता है। इसकी कई लेयर्स पाई जाती है। सबसे इनर और सेंटर में प्लीरोम पाया जाता है, इसकी भी कई लेयर पाई जाती है। प्रत्येक हिस्टोजन का एक डेफिनेट फंक्शन होता है। डर्मेटोजन की सेल्स एंटीक्लाइनली डिवाइड होकर के एपिडर्मिस बनाती है, पेरिब्लेम कोर्टेक्स बनाता है, प्लीरोम स्टील बनाता है। इन हिस्टोजन्स के अलग-अलग इनिशियल सेल्स से ये ओरिजिनेट होते हैं।
ये हिस्टोजेंस अपने फ़ंक्शन में स्पेसिफिक नहीं होते हैं और जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म में इस प्रकार के हिस्टोजेंस को रिपोर्ट भी नहीं किया गया है। इसलिए इस थ्योरी को भी रिजेक्ट कर दिया गया था। Shoot Apex Organisation को समझाने के लिए नेक्स्ट थ्योरी है tunica corpus theory. Tunica corpus theory Schmid ने प्रपोज की थी। इस थ्योरी के अनुसार एपिकल मेरिस्टेम में दो जोन होते हैं। बाहर की तरफ़ एक आउटर जोन होता है, जिसे ट्यूनिका कहते हैं। इसकी एक या अधिक लेयर्स पाई जा सकती है और इसकी सेल्स में एंटीक्लाइनल डिविजन्स होते हैं। सेकंड रीजन है कॉर्पस रीजन, जो central undifferentiated multi layered cells होता है। ट्यूनिका और कॉर्पस सेपरेट इनिशियल से बनते हैं। ट्यूनिका की लेयर्स सेम स्पीसीज में वेरी करती है। ट्यूनिका जो टर्म है, वो एक रेस्ट्रिक्टेड टर्म है। उसमें केवल वही लेयर्स को इंक्लूड किया जाता है जिसमें केवल एंटीक्लाइनल डिवीज़न होता है। पोफम एंड चान ने इसे थोड़ा मॉडिफाइड करके एक नई हाइपोथेसिस दी, जिसे मेंटल कोर हाइपोथेसिस कहते हैं, जिसमें ट्यूनिका के प्लेन ऑफ़ डिवीज़न पर ज़्यादा एम्फेसिस नहीं दिया गया है। टर्म मेंटल जो है, वो सभी आउटर लेयर्स को इंक्लूड करती है और कोर वो सभी लेयर्स जो मेंटल्स मेंटल के द्वारा सराउंडेड होती है, उसे इंक्लूड करती है। Shoot Apex Organisation को समझाने के लिए एक थ्योरी हिस्टोजेनिक लेयर थ्योरी भी दी गई है। यह थ्योरी डरमन ने दी थी और उसने ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी को रिजेक्ट किया था। उन्होंने बताया कि एंजियोस्पर्म में शूट अपेक्स में तीन बेसिक लेयर्स पाई जाती है, जिसने उन्होंने, जिसे उन्होंने L one, L second और एल थर्ड लेयर्स कहा। इनमें से एल फ़र्स्ट लेयर से लीफ और स्टेम की एपिडर्मिस बनती है।
एल सेकेंड लेयर से हाइपोडर्मिस, कॉर्टेक्स और वैस्कुलर टिश्यू का कुछ पार्ट बनता है। एल थर्ड लेयर से वैस्कुलर टिश्यू और पिथ बनता है। यह एक प्रकार से हैंस्टिन की हिस्टोजेनिक लेयर थ्योरी का ही मॉडिफाइड वर्जन है। नेक्स्ट थ्योरी है एनुए इनिशियल एंड मेरिस्टेमी डी अटेंटी थ्योरी। इसे बुवट ने प्रपोज किया था और उन्होंने बताया कि पेरिफेरल और सब टर्मिनल जोन ही रियल इनिशिएटिंग जोन्स होते हैं, जबकि डिस्टल जोन इनर्ट नेचर का होता है। उन्होंने एपिकल मेरिस्टेम में तीन रीजन को आइडेंटिफाई किया। एनुए इनिशियल जो पेरिफेरल एक्टिव जोन है, मेरिस्टेमी डी अटेंटी जो वेटिंग मेरिस्टेम है, जो टर्मिनल इन्फ्लोरिसेंस या फ्लोवर बनते समय ही एक्टिव होता है, और तीसरा मेरिस्टेमी मेडुलरी रीजन जो सेंट्रल पिथ रीजन होता है। मेरिस्टेमी डी अटेंटी दो पार्ट से मिलकर के बना हुआ होता है, प्रोमेरिस्टेमी स्पोरोजेनी एंड प्रोमेरिस्टेमी रिसेप्टिकुलरी। इसमें मेरिस्टेमी डी अटेंटी में एक पार्ट ट्यूनिका का और एक पार्ट कॉर्पस का भी होता है। एनुए इनिशियल और प्रोमेरिस्टेमी स्पोरोजेनी मिलकर के ट्यूनिका बनाते हैं तथा प्रोमेरिस्टेमी रिसेप्टिकुलरी तथा मेरिस्टेमी मेडुलरी कॉर्पस बनाते हैं।